इस वीडियो में दोस्तों हम लोग बात करने वाले हैं GMR INFRA के बारे में, जिसने कि अपने क्वार्टर थ्री के नंबर्स पब्लिश कर दिए हैं। तो डिस्कस करते हैं कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल रिजल्ट। सारे फिगर करोड़ में, क्वार्टर थ्री की अर्निंग से टू की then दिसंबर 2022 का डेटा थर्ड रो में, जो पिछले साल की कंपनी की क्वार्टर थ्री की अर्निंग्स है। तो टोटल इनकम की अगर हम लोग बात करें तो ईयरली बेसिस पे जो कंपनी की इनकम रही वो 1900 करोड़ से 2300 करोड़ पे आ गई और क्वार्टरली 2100 करोड़ से 23 के अप्रॉक्स। तो इनकम तो काफ़ी अच्छी बढ़ी है क्वार्टर और ईयरली दोनों ही जगह। Then discuss करते हैं कंपनी के खर्चे यानी कि एक्सपेंसेस। तो ईयरली खर्चे 1200 करोड़ से 1500 करोड़ के अप्रॉक्स आ गए और क्वार्टरली 1300 करोड़ से 15 के अप्रॉक्स। तो जिस तरीके से इनकम बढ़ी तो कंपनी के हमें एक्सपेंसेस भी क्वार्टर और ईयरली दोनों ही जगह बढ़ते हुए देखने को मिल रहे हैं। Then discuss करते हैं अर्निंग बिफोर फाइनेंस कॉस्ट और टैक्स, मतलब एक तरीके से पीबीटी कंपनी कितने रहे। तो दिसंबर 22 में 686 करोड़ का प्रॉफिट था, वो इस बार 792 पे आ गया और क्वार्टर टू में 824 करोड़ के प्रॉफिट थे, वो 792 पे आ गए। तो क्यू ऑन क्यू प्रॉफिट कम रहे पीबीटी में और ईयरली बेसिस पे काफ़ी अच्छी ग्रोथ देखने को मिली। बट अगर आप देखेंगे पॉइंट नंबर सिक्स में तो यहाँ पे loss before share of profit of investment of accounted for using equity method, यहाँ पे कंपनी को 457 करोड़ के लॉसेज हुए, जो कि प्रीवियस दोनों क्वार्टर में कुछ ना कुछ आपको देखने को मिलेंगे। जब ये एडजस्ट करे गए तो कंपनी के जो प्रॉफिट थे वो लॉस में कन्वर्ट होते हुए हमें देखने को मिल रहे हैं। सेम चीज़ पॉइंट नंबर नाइन पे एक्सेप्शनल आइटम में भी आपको थर्टी करोड़ का एक फंड एडजस्ट करता हुआ देखने को मिल रहा है। Then tax की एडजस्टमेंट हुई, सारी एडजस्टमेंट हुई, फिर आया हमारा प्रॉफिट या लॉस फॉर द पीरियड. तो ऑब्वियसली कंपनी को फिर से लॉस हुआ है, जो कि दिसंबर 22 में 104 करोड़ के प्रॉफिट थे, वो इस बार 486 करोड़ के लॉसेज में कन्वर्ट हो गए और क्वार्टर टू में 190 करोड़ के लॉसेज थे। तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर लॉसेज बढ़ चुके हैं और ईयरली बेसिस पे कंपनी को काफ़ी ज़्यादा लॉस इस बार देखने को पड़ रहा है। सेम रिफ्लेक्शन देखने को मिलेगा कंपनी के अर्निंग पर शेयर में। दिसंबर 22 में प्रॉफिट था तो पॉइंट थ्री टू से ईपीएस नेगेटिव का पॉइंट फाइव थ्री पे आ गया, क्योंकि इस बार कंपनी को 400 से ज़्यादा करोड़ के लॉसेज हुए और क्वार्टर टू में भी लॉस था तो ईपीएस भी हमें पॉइंट वन फाइव नेगेटिव का देखने को मिला। तो ओवरऑल दोस्तों ये थे GMR INFRA के नंबर्स। तो आपके पास इस कंपनी के कितने शेयर्स हैं कमेंट बॉक्स में बिल्कुल बताएं। तो मिलते हैं किसी और वीडियो में किसी और अपडेट के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।